अस्सलाम वालेकुम। आज हम बहुत ही एक इंटरेस्टिंग कंट्री में आए हैं। इंटरेस्टिंग इस हिसाब से कि ये जो आधा मुल्क है ना, स्पेशली हम कैपिटल की बात करें, आधा कैपिटल किसी और कंट्री के कंट्रोल में है और आधा किसी और कंट्री के, लेकिन ये खुद से एक कंट्री है। तो ये एक यूरोप की कंट्री है, ये वाहिद कंट्री है जिसमें ये वाला निज़ाम है और ये एक आइलैंड कंट्री है। इसका नाम जानते हैं इरहा से। Where we are?
Cyprus.
Cyprus. जी, तो हम हैं Cyprus में। मौसम यहाँ का बहुत अच्छा है, +15 +16 ये वाला टेम्परेचर है, हवा है लेकिन ठंड नहीं है। तो हम तो आए हैं जहाँ पे इस टाइम -15 -10 बहुत ठंड में है, तो हमारे लिए तो ज़बरदस्त है। ये आप देख रहे होंगे पीछे सारा ग्रीन है और दरख्तों के ऊपर वो लगे हुए माल्टे हैं या पता नहीं उस टाइप के कुछ हैं, माल्टों की तरह है। अब पूरा शहर हम एक्सप्लोर करेंगे और देखते हैं। कल हम आए, वैसे हमने रात यहीं पे गुजारा। कल यूं ही आए, मतलब प्लेन में थे, तो जहाज़ के अंदर ना टर्बुलेंस ज़्यादा थी। टर्बुलेंस मीन जो इस तरह से जर्क्स आते हैं ना, वो बहुत ज़्यादा झटके हैं। एक पॉइंट पे तो ना बहुत ज़्यादा हो गया, बिल्कुल हमें लगा जैसे प्लेन नीचे गिरने वाली है। लेकिन अल्लाह का शुक्र है सब कुछ ठीक हुआ। पायलट ने कोशिश की पहले लैंडिंग की, लेकिन लैंड नहीं कर सका, तो उसने दोबारा अनाउंस किया कि मुझसे लैंडिंग नहीं हुई, पता नहीं उसको कोई विजिबिलिटी इशू आ गया। तो उसने दोबारा से राउंड लेके ना फिर से 7-8 मिनट लगाए, दोबारा से लैंड किया। मैं अपनी रिहाइश आपको विज़िट करवाता हूँ। हमने Airbnb से रेंट किया। ये एक बॉक्स हाउस है, अपार्टमेंट की तरह का है। तो ये एंट्रेंस है, यहाँ से खूबसूरत सा एंट्रेंस है, आप देख रहे हो सारे साइड पे फूल है और पुराने पत्थरों का काम हुआ हुआ है, पुराने पत्थर रखे गए हैं। ये छोटा सा एक स्टूडियो अपार्टमेंट है, जब इंटर होते हैं साथ में ये किचन है और किचन में तकरीबन सारी चीज़ें, ज़रूरत की चीज़ें हैं जो हमें चाहिए। ओवन है और नीचे फ्रिज है, सारा कुछ है। ओवन नहीं है, सॉरी, माइक्रोवेव है। तो अब इसी के साथ साथ ही ना, क्योंकि ये है, मैंने बताया जैसे कि स्टूडियो अपार्टमेंट है और टीवी है इसी में शामिल है, एयर कंडीशन है। ये हमारा ना फेवरेट पॉइंट है। तो एक छोटा सा बैल्कोनी है यहाँ पे, ये गार्डन साथ में बना हुआ है, साथ में ना स्विमिंग पूल भी है, लेकिन अभी ठंड है तो हम गए नहीं हैं। साथ में यहाँ पे भी एक छोटा सा गार्डन है, छोटा नहीं है, काफ़ी अच्छा है, बड़ा है और बड़ा वेल मैनेज है, जो मैं ऊपर से दिखा भी रहा था। इसमें ना फ्रूट्स भी लगे हुए हैं, फूल भी हैं, तो बड़ी प्यारी सी खुशबू भी आ रही है फूलों की। तो ये देखें, ये सारा पानी का निज़ाम है।
ये सारे वही बिल्डिंग्स हैं, ये वाला जो है हमारा घर है। तो ज़्यादातर डिज़ाइन ऐसे ही हैं इधर, बड़े खूबसूरत से डिज़ाइन हैं और साफ़ सुथरा रखते हैं लोग। ये सारे देखें एंट्रेंस में जो फूल नज़र आ रहे थे पहले। जी तो हम निकले हैं, हमने कहा थोड़ा सा एक्सप्लोर करें। मौसम थोड़ी बहुत हल्की सी बारिश हो रही है, ठंड नहीं है लेकिन फिर भी थोड़ा सा बारिश है। और सुबह मैंने एक राउंड लगाया था तो मुझे थोड़ा बहुत आइडिया हो गया इस शहर का। अभी हम एक आर्कियोलॉजिकल साइड है वहाँ पे जा रहे हैं, तो साथ साथ में मैं आपको जो बता रहा था ना, ये देखें माल्टे, ये देखें माल्टे, और पता नहीं माल्टे नहीं है, थोड़े से डिफरेंट है, लेकिन इस तरह से सड़कों पे ना गिरे हुए भी नज़र आते हैं। ये देखें ये शहर कुछ ऐसा नज़र आता है, अच्छा है, मज़े का है। एस्टोनिया से काफ़ी डिफरेंट है, हर हिसाब से डिफरेंट है। शॉप्स ना मैं देख रहा था रास्ते में काफ़ी शॉप्स बंद हैं, और ग्रीक लोग जो है इतने जल्दी उठते नहीं है, वो थोड़े से आराम से रहने वाले लोग हैं, आराम तलब जो कहते हैं ना, वो वाली कहानी है।
Baba. What?
ये जो बिल्डिंग देख रहे हैं ना आप पीछे बिल्डिंग, और ये पूरा नीचे जो बना हुआ है, ये चौथे सदी के मिड में बना हुआ है, तो बहुत पुराना है। ये क्रिश्चियन की कोई इमारत है और इस आइलैंड पे सबसे पहले बनाया हुआ एक क्रिश्चियन इमारत है, तो इस वजह से इन्होंने प्रिजर्व किया है। चलने के लिए ट्रैक्स बने हुए हैं, लेकिन फ़िलहाल उन्होंने उनको बंद किया, पता नहीं क्या रीज़न है। मैंने देखा यहाँ पे काफ़ी ऑलिव के हैं, इस तरह के बाग़ हैं, और काफ़ी इन्होंने जगह जगह पे लगाया भी है, फ्रेश ऑलिव दस्तयाब है के, तो बड़ा एक बिज़नेस है इधर। बाकी हम जिस सिटी में हैं इसका नाम है पापोज, और ये ग्रीक वाले साइड पे आता है। मैंने जैसे पहले बताया ना, इस पे आधा ग्रीक का कब्ज़ा है, आधा टर्की का है, तो ये ग्रीक वाला साइड है, ये सिटी पूरे ग्रीक का है, लेकिन इनका कैपिटल जो है वो आधा उनके पास है, आधा इनके पास है। ये पूरा एक बाज़ार बना हुआ पीछे, और बड़ा साफ़ सुथरा अच्छा है, मज़े का है। और ये सामने ना साथ में हम आपको दिखाएंगे, ये समंदर है पीछे, आप देख रहे हो, उधर चलते हैं बाद में।
इतना कोई बहुत ज़्यादा डेवलप नहीं है देखा जाए तो ये कंट्री या ये सिटी, लेकिन मज़े का है क्योंकि बहुत सारा history है इसके अंदर। और मतलब डेवलप नहीं है, इसका मतलब ये नहीं कि अंडर डेवलप्ड है, इतना भी नहीं है, मतलब अच्छा है।
हम आए हुए आर्कियोलॉजिकल पार्क ऑफ पापोज में। ये चौथे सदी में कहते हैं कि एक ज़लज़ले की वजह से ये जो टाउन था, ये जो सिटी थी, ये पूरी तबाह हो गई थी। तो इसे डिस्कवर जो है 12वीं सदी में किया गया। तो यहाँ पे देखने के लिए बहुत कुछ है। यहाँ पे चौथे सदी से पहले की चीज़ें पड़ी हुई हैं। और हम जहाँ पे अब आए हुए हैं, यहाँ पे तो एक उन्होंने टूरिस्ट के लिए एक शॉप टाइप का बनाया हुआ है, जहाँ पे चीज़ों को डिस्प्ले किया है, पुरानी टाइप की चीज़ें बनी हुई हैं।
ये सारे हाथ के बने हुए और महंगे भी हैं, वो एंशिएंट स्टाइल के हैं, जो पुराने पुराने हैं ना उसी तरह के बने हुए हैं। सुवेनियर हैं, कोई गिफ्ट शिफ्ट के लिए आप देख सकते हो, बड़े अच्छे बने हुए हैं, डिस्प्ले भी अच्छा है। अब कैमरे में उतना क्लियर नज़र आ रहा है या नहीं, लेकिन यहाँ से वो पूरा सिटी का व्यू है, देख रहे हैं। पूरा एक पहाड़ी सिलसिला है, वहाँ पे पहाड़ियाँ हैं, उसके बिल्कुल दामन में सिटी है। तो यहाँ से बड़ा अच्छा व्यू आता है सिटी का।
अब हम आगे इंडोर, ये सारे जो मोज़ेक हैं पुराने ज़माने के, उसको इन्होंने डिस्कवर करके उसको प्रिजर्व किया है। तो ये नीचे फ़र्श पे वो जो छोटे छोटे टाइल टाइप के नहीं बने होते,
जिस तरह से इस पूरे को प्रिजर्व किया गया, बड़ा मैं तो हैरान हुआ हूँ। ओपन एरिया था, इसको कवर्ड किया है और इसके अंदर जिस तरह से वेदर से बचाया हुआ है, क्योंकि वेदर की वजह से भी बारिश और उसकी वजह से भी ख़राब हो जाता है। तो टूरिस्ट काफ़ी आते हैं। इसको ना मोज़ेक फ्लोर कहते हैं, ये जो नीचे फ्लोर्स बने हुए हैं। तो हर तस्वीर में ना एक स्टोरी है साथ में, और इन्होंने इस स्टोरी को यहाँ पे साथ में बताया भी है कि उसमें स्टोरी क्या है। और ये देखें, जो देख नहीं सकते उनके लिए मैंने जैसे पहले भी दिखाया था, उनके लिए इस साइड पे उनके लिए है। ये देखें सारा history है, उस ज़माने में लोग किस तरह के बर्तन यूज़ करते थे और किस तरह की सोच थी उनकी। इस आर्ट वर्क से ना काफ़ी चीज़ें आपको समझ आ रही होंगी। अपने शिकार के ना किस्से बता रहे हैं इसमें, तो देखें उस ज़माने में शिकार कैसे करते थे।
ये सारा उस ज़माने का एक सिटी टाउन था। तो वो देखें सारे खंडरात अब नज़र आ रहे हैं। और ये एक थिएटर, ओपन थिएटर हुआ करता था जहाँ पे परफॉर्मेंसेज होती थी। तो वो अभी भी उसके वो नज़र आ रहा है, समझ आती है क्लियरली। ये काफ़ी बड़ा एरिया है, खुला एरिया है। तो ये सारा तबाह हो गया, अभी अभी डिस्कवर कर रहे हैं, पूरा हुआ नहीं है क्योंकि ये पूरा एक सिटी तबाह हुआ हुआ है, तो इसके नीचे बहुत कुछ अभी दबा हुआ है।
अब हम बाहर आ गए हैं सिटी में, तो ये देख रहे हैं आप बोर्ड्स के ऊपर ना तीन लैंग्वेजेस हैं, एक इंग्लिश है, एक टर्किश है और एक ग्रीक लैंग्वेज। तो यहाँ पे सारे लोग टूरिस्ट ज़्यादा आते हैं, उसके अलावा मैंने बताया लोकल यहाँ पे दो तरह के हैं, तो इस वजह से ज़्यादा लैंग्वेजेस लिखनी पड़ी।
यहाँ पे मुझे जिस चीज़ से सीरियसली मसला हुआ ना, वो ये देखें पीछे जो बंदा आ रहा है, देख रहे हैं फुटपाथ के ऊपर गाड़ी। ये इस चीज़ की मुझे समझ नहीं आई कि मतलब फुटपाथ के ऊपर गाड़ी आप कैसे चला सकते हो, लेकिन यहाँ पे ये चीज़ कॉमन है। गाड़ी उन्होंने फुटपाथ के ऊपर का पार्क की होती है, हालांकि लिखा भी होता है कि पार्क ना करो। ये बड़ा कॉमन प्रैक्टिस मुझे नज़र आया। आइसक्रीम खाने हम यहाँ पे रुके, ये मैंने पहली बार देखा ग्रीक फ्रोज़न योगर्ट। तो यहाँ पे योगर्ट जो है ना वो भी आइसक्रीम की तरह खाया जाता है, फ्रोज़न। तो खैर हम तो सिंपल आइसक्रीम ही खा रहे हैं, बाकी मुझे इतना कोई योगर्ट मुझे नहीं पसंद आया कि फ्रोज़न पता नहीं किस तरह का टेस्ट हो, लेकिन मैंने कहीं देखा नहीं था ये फ्रोज़न, ये ग्रीक का ही कोई ट्रेडिशनल है।
आज के लिए इतना ही, बाकी कल हम प्रॉपरली सिटी को एक्सप्लोर करेंगे। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you.